हेलो गाइस, welcome back. कैसे हैं आप सब? जैसा कि हम RRB, SSC, bank and all other competitive exams के लिए साइंस के एमसीक्यूज़ की एक सीरीज़ लेकर चल रहे हैं। आज भी हम उस सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
मनुष्यों के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा लगभग कितने तक होती है? आपके ऑप्शंस हैं ट्वेंटी हज़ार से टू थाउजेंड हज़ार, ट्वेंटी हज़ार से टू हंड्रेड हज़ार, ट्वेंटी हज़ार से ट्वेंटी थाउजेंड हज़ार, टू हज़ार से टू थाउजेंड हज़ार। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ट्वेंटी हज़ार से ट्वेंटी थाउजेंड हज़ार। ध्वनि तरंगें एक प्रकार की अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं। इसकी उत्पत्ति वस्तु में कंपन होने से होती है। जिन ध्वनि तरंगों की आवृत्ति ट्वेंटी हज़ार से कम होती है उसे अश्रव्य तरंगें यानी कि इंफ्रासोनिक वेव्स कहते हैं, जबकि ट्वेंटी हज़ार से ट्वेंटी थाउजेंड हज़ार के मध्य आवृत्ति वाली तरंगों को श्रव्य तरंगें यानी कि ऑडिएबल वेव्स तथा ट्वेंटी थाउजेंड हज़ार से अधिक आवृत्ति की तरंगें को पराश्रव्य तरंग यानी कि अल्ट्रासोनिक वेव्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चमगादड़ उनके मार्ग में आने वाली वस्तुओं से टकराकर वापस आने वाली किन तरंगों के द्वारा मार्ग की बाधाओं को पता लगाते हैं? आपके ऑप्शंस हैं विद्युत चुम्बकीय तरंगें, रेडियो तरंगें, अल्ट्रासोनिक तरंगें, अश्रव्य तरंगें। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अल्ट्रासोनिक तरंगें। चमगादड़ यानी कि बैट पराश्रव्य ध्वनि यानी कि अल्ट्रासोनिक वेव तरंगों को उत्पन्न करते हैं और इनकी सहायता से अपना शिकार व रास्ता भी खोजते हैं। चमगादड़ द्वारा उत्पन्न उच्च आवृत्ति की पराश्रव्य ध्वनि तरंगें अवरोधों या कीटों से टकराकर चमगादड़ के कानों तक पहुंचते हैं। इन परावर्तित स्पंदों की सहायता से चमगादड़ अवरोध या शिकार की स्थिति तथा आकार जान लेते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रकाश की एक पुंज के द्रव में तैरते कणों से टकराव के कारण होने वाले प्रकीर्णन से उत्पन्न चमक की प्रक्रिया को कहते हैं। आपके ऑप्शंस हैं रमन प्रभाव, टिंडल प्रभाव, स्नेल प्रभाव, ईगल प्रभाव। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है टिंडल प्रभाव। किसी कोलाइडी विलयन में उपस्थित कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन होने की परिघटना टिंडल प्रभाव यानी कि टिंडल इफेक्ट कहलाती है। यह छोटे छोटे निलंबित कणों वाले विलयन द्वारा भी देखा जा सकता है। टिंडल प्रभाव को टिंडल प्रकीर्णन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन,
जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करता है तो वह धीमा तथा कैसा हो जाता है? आपके ऑप्शंस हैं कम घनत्व के माध्यम में परावर्तित हो जाता है, नॉर्मल से दूर झुकता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, नॉर्मल की ओर झुकता है। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है नॉर्मल की ओर झुकता है। वे तरंगें जिनके संचरण के लिए भौतिक माध्यम आवश्यक नहीं होता विद्युत चुम्बकीय तरंगें कहलाती हैं। अवरक्त किरणें विद्युत चुम्बकीय तरंगें हैं। इन किरणों की खोज हसेल ने की थी। ये किरणें ऊष्मीय विकिरण हैं। ये जिस वस्तु पर पड़ती हैं उनका ताप बढ़ जाता है।
इनका प्रकीर्णन लाल रंग के दृश्य प्रकाश से भी कम होता है, इसलिए ये कोहरे व धुंध में भी काफ़ी दूर तक चली जाती हैं। इसलिए खराब मौसम व कोहरे में फोटोग्राफी हेतु इन्हीं किरणों का उपयोग किया जाता है। टेलीविज़न के रिमोट कंट्रोल में इन्हीं किरणों का उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण, आपके ऑप्शन हैं तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं, कंपन नहीं करते, कंपन करते हैं लेकिन किसी निश्चित दिशा में नहीं, तरंग प्रसार की दिशा में लंबवत कंपन करते हैं। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं। जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं। ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है जिसे संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है? आपके ऑप्शंस हैं आर्कनोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, एपियोलॉजी, साइनोलॉजी। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आर्कनोलॉजी। आर्कनोलॉजी मकड़ियों के अध्ययन से संबंधित होती है। ऑप्शंस में अगर हम देखें तो एंथ्रोपोलॉजी ये मानव की संस्कृति या सभ्यता का अध्ययन से संबंधित होती है। एपिकोलॉजी ये मधुमक्खी के अध्ययन से संबंधित होती है। साइनोलॉजी ये कुत्तों का अध्ययन से संबंधित होती है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। टैक्सोनॉमी मूल रूप से किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है जैव विविधता, कार्य ढांचा, खगोल विज्ञान की एक शाखा, मानव व्यवहार का अध्ययन। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है जैव विविधता। टैक्सोनॉमी यानी कि वर्गीकृत विज्ञान मूल रूप से जैव विविधता से संबंधित है। आधुनिक वर्गीकरण की नींव कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टेमा नेचर में डाली थी। इन्हें दुनाम प्रणाली बनाने का श्रेय भी है। इस प्रणाली के अनुसार प्रत्येक प्राणी के नाम का प्रथम शब्द वंश यानी कि जीनस को तथा दूसरा शब्द जाति को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनकोलॉजी किस बीमारी के उपचार से जुड़ा है? आपके ऑप्शन हैं अस्थि सुषित्रता, मधुमेह, कैंसर, वक्र संबंधी विफलता। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कैंसर। एनकोलॉजी कैंसर से संबंधित चिकित्सा विज्ञान की एक शाखा है। कैंसर रोग में कोशिकाओं की अनियंत्रित वृद्धि होती है, इसे कर्क रोग कहते हैं। ऑप्शंस में अगर हम देखें तो अस्थि सुषुरता यह उम्र संबंधी विकार है जिसमें अस्थि के पदार्थों में कमी से अस्थि भंग की प्रबल संभावना है। एस्ट्रोजन स्तर की कमी इसका सामान्य कारण है। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए मधुमेह एक लंबी अवधि में उच्च रक्त शर्करा के स्तर की बढ़ोतरी होती है। यह अग्नाशय में बीटा कोशिका से व्याप्ति इंसुलिन का उत्पादन नहीं होने का कारण होता है।
वक्र संबंधी विफलता। वक्रों की खराबी के कारण रक्त में संचय यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, जिस, जिसको यूरीमिया कहते हैं, जो बहुत खतरनाक तथा वक्रीय विफलता का मुख्य कारण है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जानवरों के उनके पर्यावरण के साथ संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं इथोलॉजी, एंटोमोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, इकोलॉजी। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है इकोलॉजी। जानवरों के उनके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन इकोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वास और प्रथाओं का एक संग्रह जिसका उद्देश्य मानव आबादी की अनुवांशिक गुणवत्ता में सुधार लाना होता है, यह किस अनुवांशिकी के क्षेत्र को कहा जाता है? आपके ऑप्शन है अनुवांशिक इंजीनियरिंग, क्लोनिंग, भ्रूण चयन, यूनिनिक्स। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है यूजीनिक्स। विश्वास और प्रथाओं का एक संग्रह जिसका उद्देश्य मानव आबादी की अनुवांशिक गुणवत्ता में सुधार लाना होता है, यह अनुवांशिकी के क्षेत्र में यूजीनिक्स कहलाता है। अनुवांशिकी इंजीनियरिंग के द्वारा मानव का अध्ययन कर मानव के रोग विज्ञान का निदान की सहायता मिलती है। हरगोविंद खुराना ने ईयर 1967 में जेनेटिक्स कोड शोध के कारण नोबेल पुरस्कार दिया गया था। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसके प्रयोग हमें गुणों की विरासत को एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी में ले जाने में एक तंत्र प्रदान करते हैं? आपके ऑप्शंस हैं स्टेनली मिलर के, डार्विन के, मेंडल के, हेरोल्ड उरे के। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है मेंडल के। सर्वप्रथम ग्रेगर जॉन मेंडल ने ईयर 1866 में अपने प्रयोग के परिणाम स्वरूप सिद्ध किया कि माता-पिता के लक्षण किस प्रकार उनकी संतानों में स्थानांतरित होते हैं। इसी कारण मेंडल को अनुवांशिकी का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुनर्जनन का अर्थ है। आपके ऑप्शन हैं खोए हिस्से का प्रतिस्थापन, छोटे खंड से जीव के पूरे शरीर का निर्माण, कलियों का निर्माण, उपयुक्त सभी विकल्प। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है छोटे खंड से जीव के पूरे शरीर का निर्माण। पुनर्जनन में पूर्ण रूपेण विभेदित जीवों में अपने कायिक भाग के नए जीव के निर्माण की क्षमता होती है, अर्थात जीव के क्षत विक्षत होने पर या टुकड़े या विभक्त हो जाने पर ये टुकड़े वृद्धि कर एक नए जीव के रूप में विकसित हो जाते हैं। इस निर्माण की प्रक्रिया को पुनरुद्भवन या पुनर्जनन कहा जाता है। वयस्क के शरीर पर एक कालिक उत्पन्न होती है, बाद में यह कालिक पूर्ण वृद्धि के बाद शरीर से अलग होकर नया जीव बनता है। इसी प्रकार का जनन मुकुलन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा दूध का प्रोटीन है? आपके ऑप्शन से ग्लाइसिन, गैलेक्टोज, रेनिन, कैसिन। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कैसिन। कैसिन दूध का प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए अनुक्रम में जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं जीन एक्सप्रेशन, Sucrase assembly, annotation, proteomics. और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है एनोटेशन। डीएनए अनुक्रम में जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया को एनोटेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद तत्व कौन सा है? आपके ऑप्शन हैं कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कैल्शियम। और हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑक्सीजन। मानव शरीर में सबसे प्रयुक्त मात्रा में मौजूद तत्व ऑक्सीजन है। मानव शरीर में मुख्यतः छह तत्व पाए जाते हैं, इसमें ऑक्सीजन सबसे अधिक मात्रा यानी कि 65% पाई जाती है। अन्य तत्व हैं carbon 18%, hydrogen 10%, nitrogen 3%, calcium 2%, phosphorus 1%। किसी वोल्ट मीटर का उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं वायु प्रतिरोध, विभवांतर, चुंबकीय प्रेरण, विद्युत धारा। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है विभवांतर। किसी विद्युत परिपथ में किसी दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापने वाला यंत्र वोल्ट मीटर कहलाता है। वोल्ट मीटर का आविष्कार ईयर 1819 में हैंस ओर्स्टेड द्वारा किया गया था। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं आर्द्रता मापी, हाइड्रोमीटर, हिप्सोमीटर, फैदोमीटर। और हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर के द्वारा द्रवों का अपेक्षित घनत्व ज्ञात करते हैं। आर्द्रता मापी यानी कि हाइग्रोमीटर की सहायता से वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता को मापते हैं। फैदोमीटर यंत्र से समुद्र की गहराई मापते हैं। हिप्सोमीटर का उपयोग समुद्र तल से ऊंचाई ज्ञात करने के लिए करते हैं। ये थे हमारे आरआरबी में आए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि आने वाले ऑल टाइप ऑफ एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट साइंस क्वेश्चंस हैं। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चंस आपको पसंद आएंगे। Keep watching channel. Thank you.